अब हमारा क्या रह गया इसमें, ध्यान से देखेंगे तो सर रह गया 54F और 54GB। तो पहले हम 54F करते हैं। 54F बड़ा सिंपल सा सेक्शन, 54F। अब कुछ लोग बात क्या करते हैं, ये सेक्शन देखो कैसे बना, इसके पीछे थीम समझो। बहुत लोग बात करते हैं क्या एसेट्स खरीदना, घर को खरीदना क्या मामूली है? नहीं। आप देखते होंगे आपके पेरेंट्स है, बहुत सारे ऐसे भी पेरेंट्स होंगे आपके शुरू से अब तक पैसे जोड़ रहे हैं, जोड़ रहे हैं, जोड़ रहे हैं। पहले बच्चों की शादी में खर्च हुआ, चलो अब जो बचा, अब जो जोड़ना स्टार्ट किया वो सोच रहे हैं कहीं छोटी मोटी जगह ले ले, जमीन ले ले, काम आए। पैसों को जोड़ने के दो तरीके हो सकते हैं। उन्होंने क्या करा, बहुत सारा गोल्ड खरीद लिया, धीरे धीरे गोल्ड खरीदते जा रहे हैं, या एफडी करवा दिया। तो अगर आपके पेरेंट्स ने गोल्ड खरीद लिया और गोल्ड खरीद रहे हैं सिर्फ कि हम एक दिन अपने सपनों को पूरा करेंगे, एक दिन घर खरीदेंगे। हो सकता है आपने गोल्ड खरीदा हो 5 लाख का अभी तक धीरे धीरे जोड़ के, और आज की इसकी कीमत कितनी हो, 1 सीआर। आपका 95 लाख रुपए का capital gain वाला गवर्नमेंट ने बोला निकालो 17 लाख रुपए का टैक्स। सोचो ऐसे इंसान जो कि धीरे धीरे पैसे इकट्ठा करके अपना घर लेने का सोच रहा है, सपनों को पूरा करने की सोचता है, गवर्नमेंट उससे 17 लाख रुपए एक झटके में ले लेगा तो वो घर खरीदेगा कैसे? तब गवर्नमेंट को एक सेक्शन लेके आना पड़ा। अगर ऐसा कोई काम करता है, कोई भी अपना एसेट्स बेच दीजिए, कोई भी बेचिए, हमें मतलब नहीं है। अगर आप एक रेजिडेंशियल घर खरीदेंगे और आपके पास पहले से रहने के लिए घर नहीं होना चाहिए, तब ये वाला सेक्शन एक्टिवेट करेंगे। यानी सर आपको 54F का डिडक्शन या 54F इसका क्लेम करना है तो सरकार ने ऐसे लोगों के लिए लेके आई, बोला कि भैया आप कोई भी एनी एसेट, किसी भी एसेट्स को आप क्या करिए, बेचिए, जो capital gain अराइज होगा आप क्या खरीद लीजिए, लेकिन आपके पास पहले से घर, क्योंकि मजबूरी यही थी ना, आपने घर के लिए पैसा इकट्ठा करा तभी बेचा, आपके पास पहले से एक घर है और फिर भी आप खरीद रहे हैं, तो इसका मतलब आपका इंटेंशन है पैसा कमाना, और जब आप पैसे कमाई की बात करेंगे तो सरकार उसके ऊपर टैक्स। साथ के साथ बोला गया सर यहां पे अगेन जब घर खरीदेंगे तो आपको दो साल लग सकता है ढूँढने में, एक साल आपने पहले प्लान किया होगा कंस्ट्रक्शन के लिए तीन साल होगा। और अगर आपको समय लगता है इसमें तो आप कहाँ जमा करवा दीजिए, capital gain link deposit scheme के अंदर आप जमा करवा दीजिए। बोला गया सर यहाँ पे जो हम डिडक्शन देंगे ना वो देंगे प्रपोर्शनेटली। हर जगह पे बोला भैया पाँच लाख का आपने एसेट्स खरीदा, पाँच लाख माइनस करो, चार लाख का एसेट्स खरीदा है, चार लाख माइनस करो। यहाँ पे वो बोला गया कि ऐसा नहीं होगा, यहाँ पे प्रपोर्शनेट बेसिस पे देंगे। मान लेते हैं आपका सीजी जो है, आपका सेल है, आपने पचास लाख रुपए का घर, ऐसा क्यों लाया गया? क्योंकि बोला गया भैया आपने गोल्ड बेचा एक करोड़ का तो खरीदो ना एक करोड़ का गोल्ड, आप सत्तर लाख का गोल्ड खरीद लेते हो। या आपने एक करोड़ रुपए का बेचा, आप डेढ़ करोड़ रुपए का मकान खरीद रहे हो और एक्स्ट्रा पैसे लगा दिए, तो आपको डेढ़ करोड़ का थोड़ी ना एग्जेम्पशन मिल जाएगा। आपको जो एग्जेम्पशन मिलेगा कितना मिलेगा, एक प्रपोर्शनेट बेसिस पे गवर्नमेंट ने डिसाइड किया। सर प्रपोर्शनेट बेसिस क्या था? बोला गया प्रपोर्शनेट, ये फॉर्मूला लगाएँगे हम। क्या फॉर्मूला लगाएँगे सर? आपका capital gain divided by sale consideration, NSC sale consideration, जो भी capital gain हुआ ऊपर रखिए, सेल कंसीडरेशन नीचे रखिए, इनटू में इन्वेस्टमेंट कर दीजिए, जो अमाउंट निकल के आएगा वो अमाउंट आपके लिए एग्जेम्पशन के लिए अवेलेबल होगा। इसे बोला जाता है प्रपोर्शनेट। पहले हमने देखा था एक क्वेश्चन 54 के अंदर सर एक घर बेच दिया हमने और एक नया घर खरीद लिया, कितने का खरीदा? 40 लाख का था, capital gain 30 लाख आ रहा है, माइनस करिए, बात खत्म। अब ऐसा नहीं होगा, पहले आप उसको आप प्रपोर्शनेटली पता करोगे कि एक्चुअल कितना अमाउंट एग्जेम्पशन मिलेगा। तो सर 54F क्या कहता है सर? बड़ी सिंपल सी बात है, आप कोई भी एसेट्स बेच दीजिए और क्या खरीद लीजिए, घर खरीदिए। आपके पास पहले से घर नहीं होना चाहिए, इस घर को बेचना भी नहीं है तीन सालों तक, बेच दिया तो फिर से एग्जेम्पशन कैंसिल। अलग रहना मतलब, हाँ तो अपना घर आपके पहले घर नहीं है ना, तो हाँ नाम पे देखा जाता है ना, मम्मी पापा वाला मत सोचो आप, वो तो वैसे भी आपको अपने घर के बारे में सोचना है आपके। ऐसा मत सोचो कि हमारे पड़ोस के पास भी है, हमारे मम्मी पापा के पास भी है, वो हमारा ही है, ऐसा नहीं होता। हमारा वही होता है जो हमारे नाम पे होता है कानूनन, ठीक है ना। तो सेम ऐसे इस सेक्शन को भी एक बार रीड कर लेते हैं। इंटरेस्टिंग, इंपॉर्टेंट, बहुत सारे क्वेश्चंस के अंदर इसका यूज होना है। सर क्यों यूज होना है? एग्जामिनर जानता है कि बच्चा यहाँ फंस जाएगा।
अब ध्यान देना, देखो मैंने एग्रीकल्चर लैंड बेच दिया और मैंने एक घर खरीद लिया, क्या डिडक्शन मिलेगा, एग्जेम्पशन मिलेगा? एग्रीकल्चर लैंड बेचा और मैंने एक घर खरीद लिया, क्या एग्जेम्पशन मिलेगा? एफ में मिलेगा ना, एनी एसेट्स कहता है, एनी capital gain, कोई भी कहीं कुछ भी बेचो और घर खरीदोगे तो मिलेगा, क्योंकि मैं आपके बस बता रहा हूं कैसे अप्लाई होगा। मैंने एग्रीकल्चर लैंड बेच दिया और मैंने बॉन्ड खरीद लिया एनएचआई का, क्या मिलेगा? मिलेगा। यानी सर जहां पे बोला गया ना एनी एसेट्स, तो ऐसा मत सोचिएगा रेजिडेंशियल घर खरीद के रेजिडेंशियल घर खरीदोगे, बेच के खरीदोगे तभी आपको मिलेगा एग्जेम्पशन। रेजिडेंशियल घर खरीद के सर बॉन्ड खरीद लो तब मिल जाएगा, इसी घर खरीदोगे तो मिलेगा 54। और फिर से आपने रेजिडेंशियल घर बेच करके और आपने अगर कोई पहले कोई घर नहीं था, एनी एसेट्स बोला, सॉरी मैंने थोड़ा सा मैं क्लियर कर दूं, यहां पे आपको रेजिडेंशियल हाउस नहीं बेचना, पहले जिसने बोला था सही है, नहीं बेचना, क्योंकि आपको घर बेच करके घर नहीं खरीदना, अदर देन कोई भी एनी कैपिटल एसेट्स हो, any assets other than residential house, ठीक है ना, मैं क्लियर कर रहा हूं, दोबारा बता देता हूं, कोई भी एसेट्स बेचिए, बस घर नहीं होना चाहिए और आपके पास पहले से घर होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि अगर आपने घर बेचा है तो इसका मतलब पहले से घर है, ये सेक्शन अप्लाई नहीं होगा, पहले ही क्लियर है। समझ में आई बात आपको? लास्ट एक सेक्शन रह जाता है जो है हमारा 54 जीबी। सर जीबी के अंदर क्या है? जीबी में बोला कि पहले मैं एक बार 54 एफ पढ़ लेते, बहुत इंपॉर्टेंट है। अरे यहां पहुंच गए, ये तो हमारा गया कहां। चलिए सर ध्यान दीजिए, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट 54 एफ किसको मिलेगा? इंडिविजुअल एचयूएफ। ये भी बातें ध्यान में रखना है। वहां पे वो फटाफट से बोल देते एक कंपनी ने क्या करा, घर बेच दिया है और घर खरीद लिया। आप बोलते हो सर घर बेचा और घर खरीदा, आपके दिमाग में रहता है 54 लगा के ले लो एग्जेम्पशन, लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि भैया वो तो कंपनी के लिए अप्लाई नहीं होता। कहता है any long term capital assets, कोई भी लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स हो अदर देन, अच्छा मैं ई पे आ गया, any long term capital assets other than लिखा हुआ है, other than residential house property जो भी है, any long term capital assets मिल जाएगा, लॉन्ग टर्म होना चाहिए। अब कहता है residential house, assessee should not own more than one residential house the date of transfer.
जिस दिन बेचा गया एसेट्स को उस दिन उसके पास घर नहीं होना चाहिए एक से ज्यादा, नॉट मोर देन वन। जैसे बोल रहे थे ना घर नहीं होना चाहिए, तो एक से ज्यादा नहीं होना चाहिए उसके पास। सर इफ एसेट्स परचेज वही दो साल पहले, बाद में कंस्ट्रक्शन के लिए तीन साल या एक साल बिफोर। सर यहाँ पे देखिए डिडक्शन कैसे मिलेगा, capital gain डिवाइडेड बाय, ये इनटू में थोड़ा सा इधर उधर हो गया, ये इनटू वाला इधर जाएगा, जो मैंने फॉर्मूला लिखा है वही रहेगा, मैं यहाँ लिख देता हूँ CG divided by sales into में इन्वेस्टमेंट, ये फॉर्मूला रहेगा। नीचे थोड़ा मैसअप हो गया, capital gain और ये इनटू में जाना था, डिवाइड बाय नीचे आ गया नेट से, नेट सेल कंसिडरेशन, तो थोड़ा इधर उधर हो गया, बाकी जो मैंने लिखा है वही है। बताइए 54 एफ में कोई दिक्कत? टेन ईयर के अंदर मैंने एक एक थ्योरी सबको एक्सप्लेन करके डाल दिया है, चाहे बच्चा हिंदी मीडियम का हो तो हिंदी मीडियम का भी थ्योरी मैंने प्रिपेयर करके डाला हुआ है हिंदी के टेन ईयर में, इंग्लिश मीडियम का है तो इंग्लिश मीडियम का भी डाला हुआ है। तो आपका टेन ईयर दो सेक्शन में डिवाइडेड है सर, एक थ्योरी सेक्शन में, थ्योरी सेक्शन में सारे थ्योरी डाले हैं मैंने, और प्रैक्टिकल सेक्शन में प्रैक्टिकल क्वेश्चन, और पेपर सेक्शन में पास्ट ईयर के पेपर, ऐसे तीन टाइप में कैटेगराइज किया है। तो जो बच्चे कह रहे हैं सर थ्योरी और नोट्स एक बार डाल दीजिए, देखिए ये चार्ट तो मैं हर किसी को प्रोवाइड करूँगा, मैं सोच रहा हूँ थोड़ा कलरफुल इसको करवाऊं ताकि फिर दे दूँ, बाकी जिन बच्चों ने टेन ईयर लिया हो उनके पास मिल जाएगा, उसी के अंदर लेने की जरूरत नहीं है। सर 54 डी में कितना एग्जेम्पशन मिलता है? नो लिमिट, कोई लिमिट नहीं है, जितने का एसेट्स खरीदिए सारा एग्जेम्पशन ले जाइए, capital gain से ज्यादा ना हो बस। सर टेन ईयर नहीं है तो खरीद लीजिए टेन ईयर, सौ पचास रुपए का आएगा ten year. Last section not important, मेरे हिसाब से एग्जाम के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सो दैट जो कि है 54 जीबी। अगला सेक्शन है 54 जीबी, क्या कहता है सर? ये किसी भी इंडिविजुअल और एचयूएफ को मिलेगा और आपको घर बेचना है। कहता है residential house property building land जो कि टैक्सेबल होता है एचपी में। एक घर बेचना था चौवन में और एक घर बेचना है आपको चौवन बी में। उस वाले में घर बेच के घर ही खरीदना था, यहाँ पे घर बेच के घर नहीं खरीदना। The asset transfer should be long term. और सर खरीदना क्या है? Equity share, investment in whole amount CG आपका इक्विटी शेयर स्टार्टअप एसेट्स, मतलब सर अगर आपने घर बेचा और घर बेच के आपका capital gain आता है तो ऐसे सिचुएशन में आपको जो पैसा लगाना है वो इक्विटी शेयर में लगाना है। और इक्विटी शेयर कौन सा, वो स्टार्टअप इंडिया का जो एक पहले एक तो बाद में सेक्शन आया स्टार्टअप इंडिया में बोला था यहाँ पे पैसे इन्वेस्ट करना है, तो वहाँ पे अगर आपने पैसे इन्वेस्ट किया है जिनका काम पावर जनरेशन वगैरह में है काम, उनके इक्विटी शेयर को खरीदोगे तो मिलेगा। कहता है CG subscription of equity share eligible startup assets can not be sold पांच साल, और उसके एसेट्स को जो खरीदा वो पांच साल तक बेचा भी नहीं हो कंपनी ने। Eligible startup of computer and software में तीन साल रखा गया। बिफोर आईटीआर से पहले आपको इन्वेस्टमेंट कर देना है। capital gain वैसे ही मिलेगा जैसे कि अभी तक मिला था चौवन एफ के अंदर प्रपोर्शनेटली, और capital gain deposit एप्लीकेबल है यहाँ पे मिलेगा आपको करने के लिए, आईटीआर से पहले कर सकते हो। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कहूँगा सर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये वाला सेक्शन। एक बार फटाफट से सारे सेक्शन को रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहला कौन सा है, 54। क्या करना है इसमें, घर बेचोगे और घर तो एग्जेम्पशन मिलेगा। दूसरा 54 बी, आपको क्या बेचना है, एग्रीकल्चर लैंड। कौन से वाला, अर्बन एरिया का। खरीदना क्या है, एग्रीकल्चर लैंड। कौन से वाला, आपकी मर्जी है। इसके बाद हमारा क्या है, 54 डी, क्या बेचना है आपको, इंडस्ट्रियल कंपलसरी एक्विजिशन में गवर्नमेंट ने ले लिया हो, गवर्नमेंट ने कंपलसरी एक्विजिशन में ले लिया हो। खरीदना क्या है, लैंड एंड बिल्डिंग, कहीं भी खरीदिए, इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए होना चाहिए। फिर क्या है सर, 54 ईसी, क्या बेचना है, कोई एसेट्स बेचिए, खरीदिए क्या, गवर्नमेंट के स्पेसिफाइड एसेट्स जो कि बॉन्ड है, तीन ही बॉन्ड है, एक आरईसी और एक एनएचएआई और एक रेलवे कॉर्पोरेशन का। 54 डबल ई सेम है सर, कोई भी एसेट्स बेचिए खरीदिए, गवर्नमेंट ने जो नोटिफाइड करेगी एसेट्स को उसको खरीदना है। 54 ईसी के बाद 54 आपका आता है एफ, ओ सॉरी डबल ई के एफ। आपको बेचो कोई भी एसेट्स रेजिडेंशियल हाउस छोड़ के और खरीद लो एक रेजिडेंशियल हाउस खरीद लो आप, तो आपको एग्जेम्पशन मिलेगा, लेकिन यहाँ प्रपोर्शनेट बेसिस पे मिलेगा। 54 जी आप अपने फैक्ट्री को बेच दो शहर से और चले जाओ कहां, किसी आपका रूरल एरिया में, गाँव में चले जाओ, आपको एग्जेम्पशन मिलेगा land and building and plant and machinery दोनों का। 54 जी ए आप अपने एसेट्स फैक्ट्री को बेचो और चले जाओ एस ई जेड में, तो एग्जेम्पशन मिलेगा। 54 जीबी आप अपना घर बेचिए और गवर्नमेंट ने जो नोटिफाइड इक्विटी करा हुआ है जिसका काम पावर जनरेशन वगैरह होता है, तो कई जगह पे सॉफ्टवेयर वाले में तीन साल तक उस एसेट्स को नहीं बेचना और अदर में पांच साल कैटेगरी है वहां पे।
तो ये आपको मेन तो आपको पहले पॉइंट थीम याद होना चाहिए और साथ के साथ किसके लिए capital gain हमारे पास अवेलेबल है। बस इसी में है कि छह महीने के अंदर खरीदना चाहिए। इसी के अंदर एग्जामिनर पॉइंट डालेगा तो आपको डेट डाल देगा कि इतने दिन में खरीदा है। फिर capital gain डिपॉजिट में एक साल बाद हमने बॉन्ड खरीद लिया तो आपको पता होना चाहिए सर यहाँ पे capital gain डिपॉजिट में डालोगे तो आपके लिए अवेलेबल ही नहीं है, तो यहाँ मिलेगा ही नहीं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें से मैं मान के चलता हूँ कि आपके एग्जाम में छह नंबर का थ्योरी तो पक्का है, आना ही आना है, चाहे कुछ भी हो जाए इसमें से सिक्स मार्क्स का आपका थ्योरी आना पक्का है। सर 54F रिपीट करवा देना है, 54 शायद सक्षम आप लेट तो नहीं आए। 54F क्या कहता है, आपको एसेट्स कोई भी बेचिए लेकिन रेजिडेंशियल हाउस नहीं होना चाहिए और उस एसेट्स को बेच के एक घर खरीद लीजिए। घर एक आपके पास पहले से है तो एक ही घर खरीद सकते हैं, अगर एक से ज्यादा घर है तो अलाउड नहीं करेगा ये सेक्शन। और घर खरीदने के बाद आपको एग्जेम्पशन जो मिलेगा वो एक परसेंटेज प्रोपोर्शनेट बेसिस पे मिलेगा, जो फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। इससे रिलेटेड हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखेंगे तो ज्यादा हमें क्लियर हो पाएगा इसका। बताइए कोई डाउट?